हेलो फ्रेंड्स आज हम एक नए डिजिटल सेट आप बॉक्स जिसका मॉडल दीजेड थीफाइव डबल जीरो हडी है और यह एक जिंग डिजिटल सेट आप बॉक्स है इस सेट आप बॉक्स की अन्बॉक्सिंग करेंगे इस सेट आप बॉक्स का फीजिकल ओवर्व्यू देखेंगे और इस सेट आप बॉक्स को टीवी से कनेक करके फर्स टाइम सॉफ्टे डाउन्वोड का जो प्रोसेस है उसको भी देखेंगे तो आएए शुरुवात करते हैं अभी यहां पर जिंग डिजिटल का जो बॉक्स है इजट 3500HD यह मैं उपन करता हूँ और देखते हैं क्या मिलता है मुझे तो सबसे पहले जो मुझे चीज मिल रही है वो है यूजर मैनुवल इस यूजर मैनुवल में बॉक्स को ऑपरेट करने का तरीका एडवांटिजेज रिमोट को ऑपरेट करने का तरीका साथी साथ असिस्टेंस के लिए हल्पनाई नंबर भी मुझे मिल रहे हैं मुझे एक AV केबल मिली है यह AV केबल 3x1 AV केबल है एक रिमोट मुझे मिला है उपन करते हैं इसको यहाँ पर मुझे Zynk Digital का लोगो दिख रहा है और पीछे की दरफ देखेंगे तो यहाँ पर मुझे इंस्ट्रक्शन दिख रहे हैं रिमोट को TV के रिमोट के साथ पेर करने के लिए यानि यह रिमोट की यह जो कीज है यह TV के रिमोट के साथ पेर हो सकती है रिमोट को ऑपरेट करने के लिए मुझे यहाँ पेंसिल सेल ट्रिपल ए साइस के मिल रहे है सेट्टो बॉक्स को पावर देने के लिए यह पावर एडॉप्टर मुझे यहां मिल रहा है यह पावर एडॉप्टर में सामने की तरब मैं देखूंगा तो यहां पे जिंग डिजिटल का लोगो मुझे दिख रहा है और यह 12 वोल्ट एक एंपियर का एडॉप्टर है और मुझे मिल रहा है यहां पे एक सेट्ट आप बॉक्स तो आईए अब इस सेट्ट आप बॉक्स का जो फिजिकल ओवर व्यू है उसको देखते हैं तो इस सेट्ट आप बॉक्स पे मैं टॉप पैनल की तरफ अगर देखता हूँ तो यहां पे मुझे जिंग डिजिटल लिखा हुआ मिल रहा है एक स्टिकर लगा हुआ दिख रहा है मुझे जहां पे मुझे वी सी नंबर और सेट्ट आप बॉक्स नंबर की डिटेल मिल रही है साथी साथ हल्प लाइन नंबर भी मुझे यहां पर लिखा हुआ मिल रहा है फ्रेंट पैनल की तरफ चलता हूँ तो राइट हैंड साइड पे मुझे जिंक डिजिटल लिखा हुआ दिख रहा है और इसका सेट आप बॉक्स नंबर भी मुझे मॉडल नंबर भी मुझे लिखा हुआ यहां पर दिख रहा है लेट हैंड साइड पे सेंसर दिख रहा है और एक बटन है standby button यह मुझे यहाँ पर दिख रहा है left panel और right panel पर मैं चलूँगा तो यहाँ पर air ventilation के लिए space दिख रहा है मुझे back panel की तरफ जब मैं चलता हूँ यहाँ पर multiple ports मुझे दिख रहा है जिसमें पहला port antenna cable लगा ले के लिए है HDMI port अगर set of box को AV cable से connect करना है तो AV port और set of box को power देने के लिए power port यहाँ पर मिल रहा है मुझे bottom panel पर चलता हूँ तो यहाँ पर air ventilation के लिए space है साथी साथ एक sticker मिल रहा है मुझे इस sticker पर set of box का model number serial number, chip ID और VSC details मुझे मिल रही है तो आईए अब सबसे पहले इन ports को कैसे connect करना है TV के साथ में यह सबसे पहले हम देख लेते हैं तो अभी मैं इस set of box को इस antenna cable से connect करता हूँ यह लगा दिया मैंने और इसको hand-dite कर दिया है अब इसमें HDMI cable लगाँगा HDMI cable का है, दो सीरे है एक सीरा TV में लगेगा HDMI port में और दूसरा सीरा इस set of box में कुछ इस तरीके से बढ़ा दूँगा मैं अब अगर TV HDMI नहीं है तो मुझे AV cable की ज़रुत पड़ेगी मैंने यहाँ पे 3x1 AV cable लिया हुआ है जिसमें से यह वाला हिस्सा कस्तमर के TV में लगेगा जिसमें से येलो से मुझे वीडियो और रेड और वाइट से मुझे आडियो मिलेगी और ये सिंगल इससा मैं इस set of box के इस AV port में यहाँ पर लगा देता हूँ यह मैंने लगा दिया है अब set of box को power देने के लिए मैं power adapter लगाऊंगा यहाँ पर यह मैंने power adapter लगा दिया और जैसे ही मैंने power adapter लगाया है आप देखेंगे यहाँ पर मुझे green LED दिख गई है तो आएए अब इस set of box को TV से connect करते हैं और इसका first time software downloading का जो process है उसको देखते हैं तो set of box को मैंने आँ TV से connect करके रखा हुआ है जिंक का logo आया software upgrade का page आया है जहाँ पर satellite के सामने मुझे SES8 satellite दिख रही है और उस satellite की according ही नीचे details, frequency, polarization, symbol rate मुझे दिख रहे हैं नीचे की तरफ signal level और signal quality दिख रहा है अब यहाँ पर satellite SES8 जो दिख रही है मैं इसको change करके ST2 भी कर सकता हूँ मैं वापस इसको SES8 पर करता हूँ और start के button पर आके remote से ok button प्रेस करता हूँ Do you want to upgrade now? मैं yes पर ok करता हूँ और box software लेना start कर देगा software downloading स्टार्ट हो चुकी है हम वेट करते हैं इसके 100% complete होने का इस duration में हमें set of box off नहीं करना है अब देखे 95% हो चुका है वेट करते हैं इसके 100% होने का और software होने के बाद में अब यह flash writing का page आया है इसका भी वेट करते हैं complete होने का 100% और यह 100% complete हो चुका है तो software upgrade successfully हो चुका है लोडिंग प्लीज वेट का पेज आया जिंग डिजिटल का लोगो आया हुआ है अब यहां पर फर्स टाइम इंस्टॉलिशन का पेज आया है जहां पर मैन्यू लेगवेज इंगलिश दिख रही है मैं इस मैन्यू लेगवेज को यहां से इंगलिश से हिंदी भी चेंज कर सकता हूँ remote के navigation बटन से मैं इसको वापस इंगलिश पर करता हूँ और next पर आके मैं okay बटन प्रेस करता हूँ यहां पर सैटलाइट के लिए मुझसे पूछा जा रहा है सैटलाइट सेटलाइट सेट हमने रखी थी सैटलाइट सेटी रखते हैं और स्टार्ट सर्च पर आके ओके बटन प्रेस करते हैं चैनल स्कैनिंग अपडेट स्टार्ट होगी यह 100% कंप्लीट हो चुकी है और अब और अब बॉक्स होम चैनल पर आ गया है अब यहां पर हम एक्टिवेशन कमांड सेंड करेंगे तो फ्रेंड्स यह था पूरा प्रॉसेस डीएट 3500 HD सेक्टाप बॉक्स में फर्स्टाइम सॉफ्रेयर इंस्टालेशन का थैंक्यू सो मच